Hello guys, welcome to daily current capsule. This is Divyansh और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपकी BEST 500 की सीरीज़ का आठवां पार्ट। इससे पहले सात पार्ट आ चुके हैं और ये इसका आठवां पार्ट है। So without any further delay इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। Which does not participate in the proceedings of impeachment of president. President को जब इम्पीच किया जाता है इंडिया में, यानी इनके ऊपर महाभियोग प्रस्ताव लाया जाता है, यानी जब प्रेसिडेंट को उनके पद से हटाया जाता है, तो उसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट नहीं करता। देखिए, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि प्रेसिडेंट के बारे में हम पढ़ते हैं आर्टिकल 52 में और प्रेसिडेंट की इम्पीचमेंट के बारे में आर्टिकल 61 में। तो जब प्रेसिडेंट को इम्पीच किया जाता है तो उसमें वोट करते हैं लोकसभा और राज्यसभा के सारे मेंबर्स, चाहे वो इलेक्टेड हों या नॉमिनेटेड हों, दोनों हाउसेस के सारे मेंबर्स उसमें वोट करते हैं। लेकिन स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के मेंबर्स इसमें वोट नहीं करते। साथ ही ये भी याद रखना कि जब प्रेसिडेंट को इलेक्ट किया जाता है तो उनके इलेक्शन में लोकसभा, राज्यसभा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज और यूनियन टेरिटरीज जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, जैसे कि दिल्ली है, पुडुचेरी है, जम्मू कश्मीर है, उनके इलेक्टेड मेंबर्स, सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स वोट करते हैं। तो इसे याद रखने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि प्रेसिडेंट की इलेक्शन में सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स वोट करते हैं। इलेक्टेड मेंबर्स लोकसभा के, राज्यसभा के, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के और यूनियन टेरिटरीज के लेजिस्लेटिव असेंबलीज के, सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स उनके इलेक्शन में वोट करते हैं। लेकिन उनके इम्पीचमेंट में सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स वोट करते हैं और वो सारे मेंबर्स होते हैं। Rapidly growing mass of phytoplankton covering the surface water of lake और पॉन्ड इज कॉल्ड. कई बार आपने देखा होगा कोई वाटर बॉडी है, उसके ऊपर एक्सेसिव प्लांट ग्रोथ हो जाती है। ऐसा तब होता है जब पानी में मिनरल्स की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है। मिनरल्स जैसे नाइट्रेट है या फॉस्फेट है, ऐसे मिनरल्स जब एक्सेस मात्रा में पानी में आ जाते हैं तो प्लांट की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाती है और वो पूरी वाटर बॉडी को कवर कर लेते हैं। उसमें प्लांट्स के साथ साथ एल्गी की ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा होती है। इस प्रोसेस को बोला जाता है यूट्रोफिकेशन। और इससे नुकसान ये होता है कि जब पूरी वाटर बॉडी के ऊपर वो कवरिंग बन जाती है तो उससे पानी में बीओडी के जो लेवल होते हैं, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, वो बहुत कम हो जाती है। और पानी में ऑक्सीजन लेवल कम होने से उसमें रहने वाली जो मछलियां हैं, बाकी फाइटोप्लैंक्टन्स वगैरह हैं, जो बाकी और मरीन लाइफ है, उन्हें नुकसान होता है। Identify the correct statements with regards to Rajya Sabha. Rajya Sabha से रिलेटेड यहाँ पर चार स्टेटमेंट्स दी गई हैं, जिनमें से हमें बताना है कि कितनी ठीक है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि राज्यसभा के बारे में हम पढ़ते हैं आर्टिकल 80 में और आर्टिकल 81 बताता है लोकसभा के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहली स्टेटमेंट है Rajya Sabha is a permanent house. ये बिल्कुल ठीक है। पार्लियामेंट के अंदर दो हाउस आते हैं, अपर हाउस और लोअर हाउस। अपर हाउस यानी राज्यसभा और लोअर हाउस यानी लोकसभा। लोकसभा को डिसॉल्व किया जा सकता है लेकिन राज्यसभा को डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, वो एक परमानेंट हाउस है।
दूसरी स्टेटमेंट है one third of Rajya Sabha members retire every two years. Rajya Sabha के जो मेंबर्स होते हैं उनका टेन्योर होता है छः साल का और हर दो साल में एक तिहाई मेंबर्स इसमें से रिटायर करते हैं। तो ये दूसरी स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक है। तीसरी स्टेटमेंट है Rajya Sabha can not reject a money bill. Money bill के बारे में हम पढ़ते हैं आर्टिकल 110 में और इस बिल से रिलेटेड सारी पावर्स लोकसभा के पास रहती हैं, इसलिए राज्यसभा इसे रिजेक्ट नहीं कर सकता। राज्यसभा इससे रिलेटेड कुछ भी नहीं कर सकता, वो खाली रिकमेंडेशंस दे सकता है। चौथी स्टेटमेंट में दे रखा है Rajya Sabha can not amend a money bill. ये भी बिल्कुल ठीक है, राज्यसभा अमेंड नहीं कर सकता, कुछ भी अमेंडमेंट नहीं कर सकता उसमें, लेकिन वो रिकमेंडेशंस दे सकते हैं लोकसभा को कि आप इसमें ऐसे ऐसे चेंज कर सकते हो। अब वो लोकसभा के ऊपर है कि वो चेंज करे या ना करे। तो ये राज्यसभा से रिलेटेड चार स्टेटमेंट्स थी और ये चारों की चारों ही बिल्कुल ठीक हैं। The following language is not found in the eighth schedule of the Indian Constitution. Indian Constitution की आठवीं अनुसूची में ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में दे रखा है, जो आज की तारीख में टोटल बाईस हैं, पर हमेशा से ये बाईस नहीं थी। शुरू में इंडिया की सिर्फ चौदह ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी। उसके बाद 1967 में ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट आया था, जिसमें सिंधी लैंग्वेज इसमें जोड़ी गई थी। उसके बाद 1992 में सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट आया था, जिसमें कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली ये तीन लैंग्वेजेस जोड़ी गई थी। फिर 2004 में नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट आया था, जिसमें बोडो, डोगरी, मैथिली और संथली ये चार लैंग्वेजेस जोड़ी गई थी। तभी जाकर ये टोटल 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस इंडिया की हुई हैं, जिसमें इंग्लिश नहीं है। और ध्यान रहे, ये सारी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, नेशनल लैंग्वेज की बात यहाँ पर नहीं की गई है। इंडिया की कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। Who advocated for the prisoners of Indian National Army? Indian National Army जिसके रियल फाउंडर थे सुभाष चंद्र बोस। इन्होंने बीस हज़ार सोल्जर्स की एक आर्मी बनाई थी, जिन्हें ऑलरेडी जापानीज सोल्जर्स ने प्रिजनर बना रखा था। ब्रिटिश इंडियन आर्मी जब वर्ल्ड वॉर के टाइम पे जापानीज़ के अगेंस्ट लड़ रही थी, तो जापानीज़ ने ब्रिटिश इंडियन आर्मी के पचास साठ हज़ार सोल्जर्स को अरेस्ट कर लिया था और उन्हें प्रिजनर बना लिया था। उसमें से बीस हज़ार ऐसे सोल्जर्स थे जिन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी में भाग लिया, जिसे बनाया था सुभाष चंद्र बोस ने। और वो बीस हज़ार सोल्जर्स ऐसे थे जो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ने के लिए तैयार हो गए थे। फिर बाद में जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो गई तो उन बीस हज़ार सोल्जर्स को जो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ रहे थे, उन्हें दोबारा से अरेस्ट कर लिया गया, प्रिजनर बना दिया और उनके ऊपर देशद्रोह का मुकदमा चला दिया। और उसमें जो सबसे पहले ट्रायल हुए थे वो तीन लोगों के हुए थे। उनमें से एक हिंदू था, एक मुस्लिम और एक सिख। और ये तीनों नाम भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन्हें भी याद रखना। हिंदू थे प्रेम कुमार सहगल, मुस्लिम थे शाह नवाज खान और सिख थे गुरबख्श सिंह ढिल्लो। इन तीनों को सबसे पहले ट्रायल किया गया इन तीनों का, जिसके लिए डिफेंस में जो टीम बनाई गई थी एडवोकेट्स की, उसके चीफ थे भुल्ला भाई देसाई। अब ऑप्शंस में आपको भुल्ला भाई देसाई अगर ना भी मिले तो इनकी टीम में और बाकी लोग थे, जैसे जवाहरलाल नेहरू थे, आसफ अली थे, तेज बहादुर सप्रू थे। तो इनमें से किसी का भी नाम आपको ऑप्शंस में मिल सकता है, जैसे यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू का है तो आप उसे टिक करेंगे। अगर भुल्ला भाई देसाई का मिलेगा तो आप उसे टिक करेंगे।
इस पूरी टीम के जो चीफ थे वो भुलाभाई देसाई थे, एडवोकेट्स की जो टीम थी, लेकिन जिसका भी नाम मिले आप उस पर टिक कर दीजिएगा। Which was the first fort captured by Shivaji? Chhatrapati Shivaji Maharaj जो फाउंडर थे मराठा डायनेस्टी के, उन्होंने सबसे पहले कैप्चर किया था तोरना फोर्ट 1647 में, जब वो 16 साल के थे, और उनकी कोरोनेशन यानी उनका राज तिलक हुआ था 1674 में, जिसके बाद से ही मराठा डायनेस्टी की शुरुआत मानी जाती है। अगर आप इसकी टाइमलाइन देखेंगे तो स्टार्टिंग 1674 से है और उसका एंड 1818 में हुआ था, जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे मराठा डायनेस्टी को कैप्चर कर लिया था। Which state has the largest tribal population as per 2011 census? 2011 के बाद वैसे 2022 में दोबारा सेंसस होने वाला था, लेकिन कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से उसे कैंसिल कर दिया था, जो कि अब 2023 में जनरल इलेक्शंस के बाद होगा। इसीलिए अब जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो 2011 सेंसस से रिलेटेड ही आते हैं। तो इन्होंने पूछा है कि सबसे ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन कौन सी स्टेट में है, तो वो है मध्य प्रदेश में, दूसरे नंबर पर ओडिशा और तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र है। लेकिन क्वेश्चन ध्यान से पढ़ने के बाद ही आंसर करना। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि ऐसी कौन सी स्टेट है जहां पर परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन है, तो आंसर आएगा मिजोरम। मिजोरम में 94% ट्राइबल पॉपुलेशन है। लेकिन अगर वैसे पॉपुलेशन वाइज पूछा जाए कि नंबर्स में सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तो वो मध्य प्रदेश में है। The aspect of railway police is incorporated in which list? देखिए, जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को हम पढ़ते हैं तो उसमें हमें 12 शेड्यूल्स मिलते हैं। उन 12 में से 7वें नंबर का जो शेड्यूल है उसमें 3 लिस्ट्स के बारे में बताया गया है। सबसे पहले यूनियन लिस्ट, जिसमें वो सब्जेक्ट्स आते हैं जिसमें पावर सेंटर गवर्नमेंट होल्ड करती है। फिर आती है स्टेट लिस्ट, जिसमें वो सब्जेक्ट्स आते हैं जिसमें पावर स्टेट गवर्नमेंट होल्ड करती है। और तीसरी आती है कॉन्करेंट लिस्ट, जिसमें वो सब्जेक्ट्स आते हैं जिसमें सेंटर और स्टेट दोनों गवर्नमेंट्स मिल के पावर होल्ड करती हैं। तो यहाँ हमसे पूछा गया है रेलवे पुलिस के बारे में। रेलवे पुलिस हमेशा स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है और वो स्टेट लिस्ट में आएगी। लेकिन ये बात ध्यान रखना कि खाली जब रेलवे के बारे में पूछा जाए तो खाली रेलवे सेंटर के अंडर आता है, और खाली पुलिस के बारे में पूछा जाए तो खाली पुलिस स्टेट के अंडर आती है। लेकिन जब रेलवे पुलिस के बारे में पूछा जाता है तो रेलवे पुलिस भी स्टेट के अंडर आती है। The Swaran Singh Committee recommended the incorporation of following numbers of fundamental duties into the Indian Constitution. जब भी स्वर्ण सिंह कमेटी का नाम आए तो आपके दिमाग में फंडामेंटल ड्यूटीज आनी चाहिए।
क्योंकि वो स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशंस पर ही ऐड की गई थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। ये शुरू से ही कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं थे। इन्हें 1976 में फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जोड़ा गया था। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि स्वर्ण सिंह कमेटी ने स्टार्टिंग में सिर्फ आठ फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ही रिकमेंड किया था, लेकिन जब ये इंप्लीमेंट की गई थी तो टोटल दस फंडामेंटल ड्यूटीज़ को इंप्लीमेंट किया गया था। उसके बाद लास्ट में एक ड्यूटी इसमें और ऐड की गई थी 2002 में एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू, जिसके बाद हमारे पास टोटल 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हो गई हैं, जिनके बारे में हम आर्टिकल 51 ए के अंडर पढ़ते हैं। Doctor B R Ambedkar opined that the following article of the Indian Constitution should remain as a dead letter, यानी कि एक ऐसा आर्टिकल जो सारे काम कर लेने के बाद भी अगर बात ना बने तो लास्ट रिजॉर्ट के तौर पर उसे यूज़ किया जाना चाहिए। ये है आर्टिकल 356, जिसके अंडर हम पढ़ते हैं स्टेट इमरजेंसी यानी प्रेसिडेंट रूल के बारे में। जब किसी स्टेट में अराजकता का माहौल बने और स्टेट गवर्नमेंट से एडमिनिस्ट्रेशन ना संभले, उस केस में उस स्टेट के गवर्नर प्रेसिडेंट को बोलते हैं इंटरफेयर करने के लिए। तब जाकर स्टेट में स्टेट इमरजेंसी यानी प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है, जिसमें सारी एडमिनिस्ट्रेशन की पावर प्रेसिडेंट के पास पहुंच जाती है। इसी आर्टिकल को उन्होंने डेड लेटर की तरह यूज़ करने के लिए बोला था, लेकिन इंडिया में ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे तीन इमरजेंसी के बारे में बताया गया है, एक नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 में, एक स्टेट इमरजेंसी आर्टिकल 356 में और एक फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360 में। इन तीनों में से अभी तक फाइनेंशियल इमरजेंसी ऐसी है जो इंडिया में एक भी बार नहीं लगाई गई। नेशनल इमरजेंसी भी दो तीन बार इंडिया में लगाई जा चुकी है, लेकिन प्रेसिडेंट रूल आर्टिकल 356 बहुत बार इंडिया में लगाया जाता है। Who is the chairman of sixteen finance commission? सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन हैं डॉक्टर अरविंद पनागरिया। आप इन्हें जानते होंगे क्योंकि 2015 से 2017 तक नीति आयोग के पहले वाइस चेयरमैन भी रहे हैं। अब ये सोलहवें फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन हैं। इनसे पहले पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन थे एन के सिंह और उनसे पहले चौदहवें नंबर के चेयरमैन थे Y V Reddy. The Delhi Legislative Assembly has no power over the following items enlisted in the state list. यहाँ पर चार आइटम्स दिए हैं, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस, लैंड और इंडस्ट्रीज। इन चारों में से दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली के पास खाली इंडस्ट्रीज से रिलेटेड पावर है। पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड ये तीनों ही दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली के अंडर नहीं आते। मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में ही आपको बताया था कि पुलिस स्टेट के अंडर आती है और दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, इसलिए वहाँ की सारी police forces ministry of home affairs के अंडर आती हैं, जिसे हेड करते हैं अमित शाह। इसलिए खाली इंडस्ट्रीज ही इन चारों ऑप्शंस में दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली के अंडर आती है।
The Governor General of India at the time of foundation of the Indian National Congress in 1885। Indian National Congress बनी थी 28 दिसंबर 1885, जिसका पहला सेशन बॉम्बे में हुआ था और उसे प्रिसाइड किया था ए ओ ह्यूमे ने। उस टाइम इंडिया के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डफरिन। तो आप ये याद रख सकते हैं कि इतना डफर था कि इसने अलाउ किया इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनने के लिए, जिसने आगे जाके इंडिया को आज़ादी दिलाई इन्हीं अंग्रेजों से। ठीक है, इसके अलावा बाकी गवर्नर जनरल है जैसे लॉर्ड रिपन, इन्हें बोला जाता है father of local self government. इन्हें बाकियों के कंपैरिजन में अच्छा गवर्नर जनरल बताया जाता है इंडियंस के लिए, क्योंकि इनके टाइम पर ही पहला फैक्ट्री एक्ट लेके आया गया था 1881 में, जिसमें लोकल्स के लिए वर्किंग आवर्स को कम किया गया था। और इनके टाइम पर ही फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए मद्रास फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी बनाया गया था। इसके अलावा लॉर्ड मेयो, इनके टाइम पर पहला सेंसस किया गया था इंडिया में 1872 में। और लॉर्ड लिटन, इनके टाइम पर आया था वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट 1878 में। इस एक्ट में होता था कि जितने भी वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस के न्यूज़पेपर थे वो कोई भी अगर आर्टिकल लिखते थे तो उसे पहले उन्हें क्रॉस चेक करवाना पड़ता था गवर्नर जनरल के पास ले जाके। अगर उसमें कोई भी भड़काऊ बात होती थी अंग्रेज़ों के खिलाफ तो उसे हटा दिया जाता था, कैंसिल कर देते थे और छापने नहीं देते थे। और अगर वो आर्टिकल नॉर्मल है तो ही वो उसे अलाउ करते थे पब्लिश करने के लिए। तो ये वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट था 1878 का। The rate at which RBI lends to bank is called as, जिस रेट पे Reserve Bank of India commercial banks को मनी लैंड करता है उसे रेपो रेट बोलते हैं। इसे कई बार पॉलिसी रेट भी बोला जाता है और करंट में रेपो रेट है 6.5%। लेकिन जब यही कमर्शियल बैंक्स आरबीआई को पैसे देते हैं तो उसे रिवर्स रेपो रेट बोला जाता है। अगर इसे सिंपल लैंग्वेज में समझें तो रेपो रेट उस इंटरेस्ट रेट को कहते हैं जिस पे आरबीआई बैंक्स को मनी देता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर आरबीआई रेपो रेट को कम कर देता है, यानी कि बैंक्स के लिए इंटरेस्ट रेट कम हो गया, तो वो ज़्यादा पैसे लेते हैं आरबीआई से और खुले हाथ से लोन बांटते हैं मार्केट में। जब लोगों को लोन मिलता है तो मार्केट में पैसा आता है, मा-, पैसे की सप्लाई बढ़ती है और उससे इकोनॉमी को भी बूस्ट मिलता है। लेकिन जब मार्केट में इन्फ्लेशन ज़्यादा हो तो आरबीआई रेपो रेट को बढ़ा देता है, यानी रेपो रेट बढ़ गया तो इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, फिर बैंक भी उतने खुले हाथ से लोन नहीं देता और वो लोन भी रुक रुक के देता है, ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ देता है। जब ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ रो-, लोन मिलेगा तो लोग भी लोन नहीं लेंगे और मार्केट में भी पैसा थोड़ा धीरे धीरे जाएगा, जिससे इन्फ्लेशन को भी थोड़ा कंट्रोल किया जा सकता है। Widal test confirms. Widal test तब करवाया जाता है जब किसी को टाइफॉइड होता है। टाइफॉइड एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जो कॉज करता है सेल्मोनेला टाइफी। ऐसे ही लेप्रोसी, लेप्रोसी भी एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, वो होता है माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री की वजह से।
ट्यूबरक्लोसिस भी एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, उसे कॉज करता है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई। इसके लिए जो वैक्सीन लगाई जाती है बीसीजी की, बीसीजी यानी बैसिलस कालमेट ग्यूरिन। और प्लेग ये भी एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जिसे कॉज करता है यार्सीनिया पेस्टिस। ये चारों ही बैक्टीरियल डिजीज़ थे और इनके बैक्टीरिया के नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इन्हें याद रखना। Which among the following is used in the galvanization of iron to prevent from rusting? लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए उसके ऊपर जिंक की कोटिंग करी जाती है और इसी प्रोसेस को गैल्वनाइजेशन बोला जाता है। Who has been awarded with the Vyas Samman 2023? Vyas Samman जिसे हर साल के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। इस अवार्ड में चार लाख रुपए, एक साइटेशन और एक प्लाक दिए जाते हैं। ये 2023 में तैंतीसवें व्यास सम्मान दिया गया था, जो मिला है हिंदी राइटर पुष्पा भारती को उनकी मेमोयर यादें यादें और यादें के लिए। इसके अलावा 2023 का सरस्वती सम्मान, ये अवार्ड भी के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, लेकिन इसमें 15 लाख रुपए, एक प्लाक और एक साइटेशन दिए जाते हैं। इस साल ये अवार्ड मिला है मलयालम पोएट और ऑथर प्रभा वर्मा को उनके नॉवल रुद्रा सात्विकम के लिए। ये दोनों ही अवार्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बहुत सारे एग्जाम्स में इनके बारे में कई बार पूछा गया है, इसलिए दोनों ही नाम याद रखना। Naseem Al Bahr is a military exercise conducted between India and which country? Naseem Al Bahr एक नेवल एक्सरसाइज है जिसे इंडिया और ओमान की नेवीज के बीच में कंडक्ट किया जाता है। एक एक्सरसाइज है जायर अल बहर, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। जायर अल बहर इंडिया और कतर की नेवीज के बीच में होती है, नसीम अल बहर होती है इंडिया और ओमान की नेवीज के बीच में, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। और मिलिट्री एक्सरसाइज से रिलेटेड एक पूरी वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है, अगर आपने नहीं देखी तो प्लीज़ आके देखिए उसे। Who has won the Major Dhyanchand Khel Ratna Award 2023? इस अवार्ड को 2021 तक राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड बोला जाता था, फिर इसका नाम चेंज करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया है। इस अवार्ड में 25 लाख रुपए और एक मेडल दिया जाता है और इस साल ये अवार्ड दिया गया है हमारे बैडमिंटन के डुओ सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी को। Which is the most sanctioned country in the world in 2024? हाल ही में एक लिस्ट रिलीज की गई है जिसमें दुनिया की उन कंट्रीज़ का नाम है जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा सैंक्शंस लगे हैं। अगर हम 2022 से पहले देखें तो नंबर वन पर ईरान था जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा सैंक्शन लगे हुए थे, जब तक रशिया ने यूक्रेन के ऊपर इन्वेजन नहीं किया था।
लेकिन रशिया ने जब से यूक्रेन के ऊपर इन्वेजन किया है, उसके बाद से सबसे ज़्यादा सैंक्शन वाली कंट्री रशिया हो गया है और उसके ऊपर इतने सारे सैंक्शंस लगे हैं कि रशिया के बाद के अगर पाँच कंट्रीज़ के सैंक्शंस को हम टोटल भी कर लेंगे तो भी वो रशिया के बराबर नहीं पहुँच पाएँगे। आज के टाइम में उन्नीस हज़ार से ज़्यादा सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगे हुए हैं। उसके बाद भी रशिया की इकोनॉमी यूरोप की कई सारी कंट्रीज़ की इकोनॉमी से बेहतर परफॉर्म कर रही है और इसी बात को देखकर यूरोप की कई सारी कंट्रीज़ के जो लीडर हैं वो अपना सर खुजा रहे हैं कि इतने सैंक्शंस लगने के बाद भी रशिया रुक नहीं रहा है। ओके गाइस, तो ये आपका आठवां पार्ट था बेस्ट 500 का। इसके आगे के पार्ट्स भी जल्दी आएंगे, तब तक उससे पहले के जितने पार्ट्स आ चुके हैं उनका रिवीजन अच्छे से करिए, मन लगा के पढ़ाई करिए and I will see in the next class.